आज का हमारा डिस्कृशिन का टॉपिक है विंड एज एन एकोलोजिकल फेक्टर विंड एज एन एकोलोजिकल फेक्टर तो विंड क्या है पस्तो फाल अलंग्य के विंड विंड इस एर इन मोशन इस इस एर इस एर जो मोशन में पदाब है कि वह हमारे पास विंड और इस एर इस एर इस एस मिश्क्शेर ट्रफोसफेर के अंदर जो कहा होता है फिछेनरत सब्सक्राइब एंवय हम देन चाहिं सेनली है दे माल तो यह जो विंड है है इंपोर्टैंटि प्लेक्टर बेखन सब्सक्राइब आ chrom सुब्सक्राइन औहली, इक तो सबसे इंपोर्टैंट ईक लुए ख préfाष बGreenिख कहता है flat plains ठीक है या उसके अलावा ये है sea coast में important एक ecological factor है या फिर high altitude mountain में एक important ecological ये factor है altitude mountains ठीक है तो अगर हम बात करें कि ये वो areas होते हैं जहां पर विंड को कोई भी restriction नहीं होती है अपनी movement में तो इसलिए यहां पर विंड की speed होती है वो एक maximum speed है तो विंड की velocity को विंड की speed को और direction को जिस instrument से मयर किया रहता है उसको क्या कहा रहता है अनीनो अनीमो मीटर यह ऐसा इंस्प्रूमेंट है जिससे हम विंड की velocity speed या फिर उसकी direction को मेजर कर सकते हैं ठीक है तो विंड एफेक्ट करती है जो प्लांट की जो डिरेक्टी एफेक्ट करती है increase करके transpiration rate को या फिर डिलिवर करके heat to cool leaves में हो रहती है heat leaves में से और various mechanical method है seed और food की dispersal करवा के wind जो है वो एफेक्ट करती है directly plant को तो कुछ यहां पर हमारे पास factors है wind के जो effect हो जिससे plant effect होती है तो सबसे पहले है desiccation desiccation factor तो desiccation में कहा है कि air जो एसी air जो motion में होती है तो वो कहती हो evaporation करवा जिलती है leaves की surface के उपर से पानी बार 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 जो evaporate होता रहता है नीचे से पानी बार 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 की तरफ आता है तो वो एक तो था ना के एक specific limit तक जो पानी हो evaporate कर रहा है तो तो था फाइबेमन अब excess of everything is bad थीक है ना तो एक काम में जो हद से जादा हो रहा है तो वो कहा है वो बुरी चीज है तो evaporation का rate बहुत जादा भड़ जाएगा जो tissue leaves के और twigs के वो मर जाएगे tissue leaves के और different twigs है वो इतनी severe हद तक पानी जो होगा वो वहां से evaporate कर जाएगा कि उनकी death होने शुरू हो रहेगी दूसरी हमारे पास condition है डवार्फिंटी तो डवार्फिंटी के अंदर के आए कि तरजिटी जो होती है ना प्लांट के अंदर तरजिटी क्या concept है तरजिटी का आपके दमाग में तो यही concept है कि जो वैक्यूल के अंदर पानी की quantity बहुत जादा हो रहती है जो के cell वाल को push कर तरजिट बना के रखती है इसकी वरा से प्लांट की शेप हो एक प्रोफर टरजिट शेप होती है तो प्लांट के सरफस के उपस होती है वह इस तरह फ्लेन होती है और जब यह तरजिटी लूस किस तरह होगी तो पानी ही बार-बार वैपोरेट करी जा रहा है पानी ही बार टर्जीटी प्लांट की रहा जाएगा प्लांट की इनहेंस करती है तो जब टर्जीटी लूस कर जाएंगे तो तो इसकी वड़ा डैसी केशन की वड़ा से तो टो डिवार्फ हो जाएगा तो थर्ड पिंग सीर्ड इस कही है कि जब डिवल्पिंग शूट ऐसी शूट जो हर्बेशियस शूट में इसे बासी है ऊएक ये इक रिंट की तरफ से जो होगा हो प्रे tiles बार बार विंड की फोर्स पे क्या कर जाएगा विल्ट कर जाएगा एक तो पहले ही उसके पास अगर प्रेशर लोगी तोड़ी है उसके पास खुद को मेंटें दखने के खुद को मजबूत करने की नहीं है ताकत तो दूसरी चीज में अब हरबेशियस है वह एक तरफ से इस दो बिड्ड का प्रेशर लग रहे है तो वह वीट कर जाएगा थीक है तीसरी है मारे पास चोकी सोडी ब्रेकज ब्रेकेज में क्या होता है अब ऐसा प्लांट जो के एक तो उसकी स्टेम जो है वह वीक है वीक स्टेम है ठीक है फिर उसके अलावा जो है वह हाई विंड जो आ रही है वह क्या करेगा वह उसकी अब्रेशन करवा देगा लिटल वुड़ी ट्री जिसके अंदर ऐसे ट्री स्टेम वी का मतलब के ऐसे ट्री जो के सॉफ्ट वुड़ वाले होते हैं एंड ब्रिटल वुड़ तो इसके अंदर यह है कि इतनी ज़्यादा पॉर्स लाइटी तो वो वुड़ जो हो तूट भी सकती है लिए और अक्सर होती है वी इतनी ज़्यादा पॉटेंशिल रिए गया होते है कि वन्स गंदर चोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं तो बहुत ज्यादा अब्रेसिव होती है वेरी पोटेंट अब्रेसिव तो उसके अंदर क्या होता है कि वह अगर आंग के अंदर चले जाएंगे दो इसके अलावाद हमारे पास सिक्स है इरेहन और अरेहन तो बहुत ज्यादा अब्रेसिव नहीं होती है जो होती है पार्टिकल्स यह जो नैशल सौइल सौइल है उसकी और अरेहन करवा सकते हैं soil are eroded by eroded away by that wind ठीक है और हमारे पास अब six concept seven वाला है sorry वो है lodging lodging का phenomenon क्या होता है इसके लेट सी तो lodging में क्या होता है कि जब temporary injury होती है प्लांट को concept को हम कहते है कि यह क्या होगी इसकी lodging होगी है temporary injury to plant तो यह ऐसी injury है जो बहुत violent means से होती है इसकी वरा से जो crops होते हैं वह बिल्कुल ही जमीन के साथ flattened हो रहते हैं इस तरहां जमीन के साथ लग रहते हैं अकसर आप देखते भी होंगे के जब पिक्चर्स में देखा होगा या फिर कहीं आपने सफर किया या कुछ गाउंब करना में रहते हैं तो आपने देखा होगा तो बहुत ज़्यादा आती है आती है यह हवा आती है तो यह फस्लेन होती है वो जमीन के साथ लग रहती है तो अगर कोई ब्रिटल और सॉफ्ट वुड वाले ट्रीज होंगे तो वो तूट जाएंगे ठीक है या फिर अपरूट हो जाएंगे तो आई होप्स होगी आपको इसकी विंड की आज एकोलोजिकल फैक्टिर की समझ लगी होगी और अब मैंने जो एकोलोजी की प्ले लिस्ट है उसको आप विजट करें प्लीस उसके अंहीं परोंगे साफ लिगायए झालीर वाले था टेजाऑवावा तो सीस इक लिए टॉपेकशन फारूट करण रहेंगे तो काइंदी लाइकट शृर कर दे सपोर्ट कर दे